आप भले ही काफ़ी सालों से आईफोन यूज़ करते हो, लेकिन कुछ फीचर्स या फिर कह सकते ट्रिक्स है जो हो सकता है आपको नहीं पता होंगे। तो आइए इस वीडियो में ऐसे ही कुछ ट्रिक्स बताता हूँ जिससे आप अपने आईफोन को फुल पोटेंशियल से यूज़ कर सको। अगर ये ट्रिक्स काफ़ी नई हो तो हमारी टिप्स एंड ट्रिक्स की प्लेलिस्ट और वीडियो जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi. It's time for technology. So सबसे पहले जो ट्रिक है उसमें आपको ये तो पता होगा कि जैसे आप स्क्रीनशॉट लेते हो उसके बाद अगर आपको ये स्क्रीनशॉट को फुल पेज में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे आप फुल पेज पे क्लिक करके कर सकते हो। लेकिन what if आपको मल्टीपल पेजेस यहाँ पे ऐड नहीं करने एक स्क्रीनशॉट पे, आपको सिर्फ दो ही पेजेस यहाँ पे ऐड करने, तो उसके लिए यहाँ पे आपको एक क्रॉप ऑप्शन मिलता है। क्रॉप पे आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आप डिसाइड कर सकते हो कि कितने पेज आपको इंक्लूड करने इस पर्टिकुलर पीडीएफ में। एक बार आपने क्रॉप कर दिया, अब आप देख सकते हो कि सिलेक्टिव पेजेस ही यहाँ पे एडेड है, सारे स्टार्ट से लेके एंड तक सब पेजेस इंक्लूडेड नहीं है। उसके बाद आप इसको डन पे क्लिक करके इस पेज को शेयर कर सकते हो। नेक्स्ट जो ट्रिक है उसमें अगर आपको थोड़ा सा मजा लेना है आपके स्क्रीन के ऊपर, that is फिलहाल आप देख सकते हो कि बहुत रूखे रूखे आपके आइकन्स लग रहे हैं, लेकिन इसमें अगर आपको थोड़े से कलर्स ऐड करने हैं तो उसके लिए आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है एक्सेसिबिलिटी में, वहां पे आपको क्लिक करना है डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज पे। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लासिक इन्वर्ट। जैसे आप इसको ऑन कर दोगे, अब आप अपने स्क्रीन को देखोगे तो काफी कलर्स और काफी वाइब्रेंट दिख रहा है आपका स्क्रीन अभी। तो कहने का मतलब अगर आपको आपके आइकन्स के कलर्स चेंज करने तो इस तरीके से आप कर सकते हो। आप देख सकते हो एक बार मैंने इसको इन्वर्ट कर दिया इसके कलर्स, तो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ये वाला स्क्रीन। लेकिन एक चीज आपको याद रखनी है कि इसको अगर आप ऑन करते हो एंड उसके बाद अगर आप फोटोज में आओगे तो आपके फोटोज के भी कलर्स इन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ये वाला फंक्शन आप जरूर यूज कर सकते हो। अब वैसे तो ये वाला जो फंक्शन है उसका मेन ऑब्जेक्टिव कुछ और ही है, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा मजा लेना है आपके स्क्रीन के ऊपर तो फिर आप ये वाला ऑप्शन यूज कर सकते हो। आईफोन यूज करते हो एंड सफारी ना यूज करो, ये तो पॉसिबल ही नहीं होना चाहिए क्योंकि सफारी काफी पावरफुल है स्पेशली आईफोन्स के ऊपर। तो आइए सफारी में एक आपको ऐसा ट्रिक बताता हूं जिससे आपका एक्सपीरियंस और भी स्मूथ हो जाएगा। तो अगर सफारी में कोई भी वर्ड आप टाइप करते हो यहाँ पे, उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ एरोज आ चुके हैं। तो मैंने सिर्फ एच ई लिखा हुआ है एंड यहाँ पे मेरे को कुछ सजेशंस ऐड हो चुके हैं। That is H E के बाद मैं क्या हेलो लिखना चाह रहा हूँ या फिर हे गूगल लिखना चाह रहा हूँ। तो अगर मेरे को पूरा वर्ड टाइप नहीं करना है तो इस एरो पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो वो कीवर्ड मेरा ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो जाएगा एंड उसके बाद वो वर्ड को वो सर्च कर लेगा। एंड वापस जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो अगेन आपको कुछ और यहाँ पे एरोज दिख रहे हैं। That is hello के बाद क्या आप हेलो गूगल बोलना चाह रहे हो तो वो भी आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे क्लिक करके जो जो पॉसिबल सर्चेज है वो डायरेक्टली यहाँ से आप ऐड कर सकते हो। अब पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था कि कैसे आपके फोटोज को आप पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन इस वीडियो में आपको वही चीज मैं एक दूसरे तरीके से बताऊंगा। That is for example अगर मेरे को ये वाला पिक्चर पीडीएफ में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे मेरे को इस एरो पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे मेरे को क्लिक करना है प्रिंट पे। नेक्स्ट आप देख सकते हो यहाँ पे प्रिंटर ऑप्शंस आ चुके हैं, लेकिन इसको आपको प्रिंट करने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ इतना ही करना है कि इस पिक्चर को थोड़ा सा जूम करना है।
जैसे आप इसको जूम करोगे तो ये पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुका है। अब आप इस एरो पे क्लिक करके इस वाले पीडीएफ डॉक्यूमेंट को शेयर कर सकते हो किसी के साथ। एंड इस पीडीएफ डॉक्यूमेंट के अंदर और कुछ नहीं, लेकिन वही पिक्चर है। तो पिछले वीडियो में जो प्रोसेस मैंने बताया था, अगर आपको वो प्रोसेस फॉलो नहीं करना है तो आप इस प्रोसेस से भी अपने पिक्चर्स को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो। मल्टीपल पिक्चर्स को कंबाइन करके एक कोलाज में डालना चाहते हो कुछ इस तरीके से, तो उसके लिए ऑफकोर्स आपको थर्ड पार्टी ऐप तो डाउनलोड कर ही सकते हो। लेकिन अगर आपको कोई भी थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड नहीं करना है, इस प्रोसेस को और भी इजियर करना है, तो वो चीज आप इनबिल्ट इसके शॉर्टकट्स के ऐप के थ्रू कर सकते हो। और उसके लिए आपको सबसे पहले शॉर्टकट्स में आना है, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है क्योंकि हमको एक शॉर्टकट क्रिएट करना होगा। उसके बाद आपको क्लिक करना है ऐड एक्शन, यहाँ पे आपको सर्च करना है फोटोज एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट फोटोज। सिलेक्ट फोटोज पे आपको क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो शो मोर लिखा हुआ है उस पर क्लिक करके सबसे पहले सिलेक्ट मल्टीपल को ऑन कर देना है। तो ये तो हो गया फर्स्ट एक्शन। अब चलते हैं सेकंड एक्शन पे एंड उसके लिए हम प्लस पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम सर्च करेंगे कंबाइन। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा कंबाइन इमेजेस। कंबाइन इमेजेस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जहां पे हॉरिजॉन्टली लिखा हुआ है वहां पे क्लिक करने के बाद इन अ ग्रिड कर देना है। तो ये हो गया आपका सेकंड वाला एक्शन। अब चलते हैं थर्ड एक्शन पे एंड थर्ड एक्शन पे आने के लिए आपको अगेन प्लस पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको सर्च करना है सेव एंड नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेव टू फोटो एल्बम, इसको आपको सिलेक्ट कर देना है। तो अब आप देख सकते हो हमारा जो शॉर्टकट है वो थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है। सबसे पहले हम फोटो सिलेक्ट करेंगे, सेकंड हम उसको कंबाइन करेंगे एंड थर्ड हम इसको फोटो लाइब्रेरी में सेव कर देंगे। अब इसको और भी आप अनोखा बना सकते हो बाय एडिंग एक्स्ट्रा फंक्शंस, लेकिन हम इसको ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे, इसलिए हम चलेंगे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद इस शॉर्टकट का कोई भी नाम दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल लिख लेते हैं क्रिएट ग्रिड एंड नेक्स्ट हम डन कर देते हैं। तो ये वाला शॉर्टकट क्रिएट हो चुका है। अब आपको इतना ही करना कि एवरी सिंगल टाइम जब भी आपको एक कंबाइंड या फिर कोलाज वाला पिक्चर जनरेट करना हो तो उसके लिए इस शॉर्टकट को रन करना पड़ेगा एंड वो रन करने के लिए आपको इस शॉर्टकट पे क्लिक करना होगा। जैसे इस शॉर्टकट पे आप क्लिक करोगे तो आपकी फोटो लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको कोई भी पिक्चर्स यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। फॉर एग्जाम्पल मैं ये दो पिक्चर सिलेक्ट कर रहा हूँ। नेक्स्ट मैं ऐड पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ग्रिड जनरेट हो रहा है। जैसे ही जनरेट हो जाएगा यहाँ पे आपको टिक मार्क आ जाएगा एंड उसके बाद आप जब फोटो लाइब्रेरी में आपके आओगे तो वहां पे आपको वो वाला पिक्चर दिख जाएगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो picture as a collage create हो चुके हैं। ऑफकोर्स अगर आपको दो से ज्यादा पिक्चर्स कोलाज में ऐड करने हैं तो वो भी आप कर सकते हो एंड उसके लिए इस शॉर्टकट को रन करके आपको दो के जगह पे चार पिक्चर्स यहाँ पे ऐड कर देने हैं। उसके बाद जैसे ऐड पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एक टिक मार्क आ जाएगा। एक बार टिक मार्क आ चुका है उसका मतलब वो पिक्चर क्रिएट हो चुका है। अब हम आते हैं हमारे फोटोज के ऐप में एंड फोटोज के ऐप में वो वाला पिक्चर आप देख सकोगे जिसमें चार डिफरेंट पिक्चर्स का एक कोलाज बनके यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब जो लोग आईफोन या फिर एप्पल के कोई भी डिवाइसेस यूज करते हैं वो जानते होंगे कि एयर ड्रॉप बहुत ही काम का ऐप है, क्योंकि एयर ड्रॉप के थ्रू आप कोई भी फाइल्स, पिक्चर्स, वीडियो आसानी से ट्रांसफर कर सकते हो एक एप्पल डिवाइस से दूसरे एप्पल डिवाइस पे। लेकिन अगर आपको एयरड्रॉप करना है from your iPhone to Android या फिर मैक या पीसी, तो उसके लिए जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग है एंड और भी आसान है। एंड उसके लिए आपको आपका ब्राउजर ओपन करना है। आप कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हो। मैंने फिलहाल सफारी ओपन किया है, वहां पे मुझे ये वाली वेबसाइट ओपन करनी है, that is snapdrop.net। अब यही वेबसाइट मेरे को एंड्रॉइड में भी ओपन करनी है। एक बार मैंने दोनों ही प्लेटफॉर्म से ये वाली वेबसाइट ओपन कर ली है। उसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे को एक iOS iPhone दिख रहा है एंड इस आईफोन का एक नाम भी दिया गया है, that is moccasin owl. And यहाँ पे आप देख सकते हो you are known as moccasin owl. That is कहने का मतलब ये जो वेबसाइट है वो आपके डिवाइस को एक नाम देगी एंड वो नाम आपके दूसरे वाले डिवाइस पे आपको देखने को मिल जाएगा। सिमिलरली आपका जो एंड्रॉइड का डिवाइस है उसका भी एक यहाँ पे नाम जनरेट हुआ है, that is lavender mint, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। अब अगर मेरे को कोई भी फाइल ट्रांसफर करने iPhone to Android, तो उसके लिए मेरे को इस वाले नाम पे क्लिक करना है। जैसे मैं इस पे क्लिक करूंगा, मैं ऑफकोर्स कोई भी फोटो फोटो लाइब्रेरी से निकाल सकता हूं या फिर मैं कैमरा भी यूज करके कोई पिक्चर क्लिक कर सकता हूं। यहां तक कि मैं ब्राउज पे क्लिक करके फाइल से भी कोई फाइल पिकअप कर सकता हूं। फिलहाल मैं टेक फोटो पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे कैमरा ओपन हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पे मैं एक पिक्चर क्लिक कर लूंगा। नेक्स्ट मेरे को क्लिक करना है यूज फोटो पे। यूज फोटो जैसे ही क्लिक करूंगा आप देख सकते हो कि ये वाली फाइल यहाँ पे ट्रांसफर हो रही है एंड आप देख सकते हो कि कुछ ही माइक्रो सेकंड्स में ये वाला पिक्चर इधर से ट्रांसफर हो चुके हैं एंड्रॉइड पे। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट आपको क्लिक करना है डाउनलोड पे। तो अब ये वाला पिक्चर इस वाले एंड्रॉइड में डाउनलोड हो चुका है एंड नेक्स्ट आपको ओपन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो वो वाला पिक्चर आप देख सकोगे। अब एज अ डेमो मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि अगर आपको कोई पिक्चर एंड्रॉइड से ट्रांसफर करना है आपके आईफोन में, तो उसके लिए आपको आपका आईफोन का जो डिवाइस है उस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑफकोर्स आप कैमरा भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन इस बार मैं फाइल्स पे क्लिक करके आपको ट्रांसफर करके दिखाऊंगा। तो फाइल्स पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आपका फाइल्स का ऐप यहाँ पे ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको वो पिक्चर यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है एंड जैसे कि मैंने आपको बताया कि इमीडिएटली यहाँ पे वो पिक्चर आप देख सकते हो। नेक्स्ट आपको सेव पे क्लिक करना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको आना है आपके फाइल्स के ऐप में। फाइल्स के ऐप में जहाँ पे डाउनलोड्स लिखा हुआ है वहां पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप वो वाला पिक्चर देख सकोगे जो आपके एंड्रॉइड से ट्रांसफर हुआ है। एंड ऑफकोर्स अगर आपको इसको आपके फोटो गैलरी में ऐड करना है तो ये एरो पे क्लिक करके आप सेव इमेज यहाँ से कर सकते हो। अब कुछ एडिशनल पॉइंट्स मैं आपको बता देना चाहता हूँ बिफोर आप snapdrop.net use करो। नंबर वन पॉइंट ये है कि कितनी बार ये काम नहीं करता है एंड तब आपको सिर्फ इतना ही करना है कि इस वेबसाइट को वापस रीलोड करना पड़ेगा आपको। दूसरी पॉइंट जो आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि आपके जो भी डिवाइसेस है जिनके बीच में आप ट्रांसफर करना चाहते हो डेटा, वो डिवाइसेस सेम वाईफाई पे कनेक्टेड होने चाहिए। एंड लास्ट चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो ये कि अकॉर्डिंग टू डेवलपर ये जो प्रोसेस है काफी सिक्योर है। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। अगर इनमें से एक भी ट्रिक आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करें एंड अगर इस टाइप का कंटेंट आपके टेस्ट को मैच करता है तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो एंड पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करें। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।